नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam classes study में। प्यारे साथियों, आज की इस वीडियो में अपवाह तंत्र,झीलें, सिंचाई एवं भूगर्भ जल, इससे बनने वाले टॉप पच्चीस प्रश्न कराने वाला हूं। इससे पहले मैं पार्ट एक अपलोड कर चुका हूं, अभी तक आपने वो नहीं देखा है तो जाकर के प्ले लिस्ट में वो पार्ट आपको मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप वो पार्ट लगा लीजिएगा। क्योंकि पता होना चाहिए आपको प्यारे साथियों कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आपको यूपी जी के चैप्टर वाइज करा रहा हूँ। जैसे ही चैप्टर वाइज ख़त्म होती है उसके बाद आपको मिक्स करा दूंगा, क्योंकि अब इससे पहले भी मैंने 50 वीडियो लगभग मिक्स यूपी जी के करा दी। अगर आपने वो नहीं देखे तो उसकी भी प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ से जा कर के आप वो देख लीजिएगा। प्यारे साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद है और हमारा कंटेंट अगर आपको थोड़ा बहुत भी पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, छोटे चैनल को आगे बढ़ाइएगा, ये मुझे आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है। तो प्यारे साथियों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करा और इसे अपने सभी साथियों के पास जरूर शेयर कर देना जो भी यूपी पुलिस परीक्षा 2023 की तैयारी कर रहा हो, जीके जीएस में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, क्योंकि यूपी जीके से भी 4 से 5 प्रश्न पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। अगर यूपी जीके से कोई भी प्रश्न बनता है तो हमारी जितने भी वीडियो होंगे उनसे आपको एक भी प्रश्न आपको बाहर देखने को नहीं मिलेगा। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आपके सामने कि केन नदी किस जनपद में यमुना नदी से मिल जाती है? तो कौन से जनपद में मिल जाती है केन नदी यमुना में? तो ये मिल जाती है बांदा जनपद में। तो पहले का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। प्रश्न संख्या 2 है आपके सामने कि सोन नदी का उद्गम किस राज्य में होता है? तो कौन से राज्य में होता है सोन नदी का उद्गम? तो सोन नदी का जो उद्गम है वो है मध्य प्रदेश राज्य में। किसमें? मध्य प्रदेश में है। तो 2 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। प्रश्न तीसरा है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश सरकार के बीच किन दो नदियों को जोड़े जाने संबंधी समझौता हुआ है? तो कौन से दो नदियों को जोड़े जाने संभव समझौता? तो ये हुआ है उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश सरकार के बीच केन व बेतवा नदी को जोड़ने हेतु समझौता है। तो 3 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। प्रश्न संख्या 4 है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश का कौन सा हिस्सा सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित है? तो बताइए कौन सा ऐसा है जो हमेशा उत्तर प्रदेश का बाढ़ से प्रभावित रहता है? तो पश्चिमी हिस्सा ये सर्वाधिक बाढ़ से प्रभावित है। तो 4 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1।
प्रश्न संख्या पाँच है आपके सामने की कुल कृषि क्षेत्र में सिंचित क्षेत्र की प्रतिशतता की दृष्टि से देश में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो कौन सा स्थान है? तो ये देश में स्थान है तृतीय। कौन सा है? तृतीय है। तो पाँच का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। प्रश्न संख्या छः आपके सामने की भारत में माला नहर तंत्र किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी? तो किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी भारत में माला नहर तंत्र? तो ये प्रस्तावित की गई थी दिनशा जे दस्तूर के द्वारा। किसके? दिनशा जे दस्तूर के द्वारा। तो छः का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा। प्रश्न सात है आपके सामने कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है? तो कौन से राज्य में होती है? तो भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में नलकूपों से सर्वाधिक सिंचाई होती है। तो सात का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। प्रश्न आठ है आपके सामने कि भारत की सिंचाई क्षमता का सर्वाधिक भाग पूरा होता है। तो किससे पूरा होता है भारत की सिंचाई क्षमता का सर्वाधिक भाग पूरा? तो ये होता है लघु एवं बृहद परियोजनाओं से। तो आठ का जो राइट आंसर होगा प्यारे साथियों दूसरा। प्रश्न नौ है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक नहरें किस जिले में हैं? तो कौन से जिले में सबसे ज़्यादा नहरें बताइएगा। तो उत्तर प्रदेश के रायबरेली जनपद में सबसे ज़्यादा नहरें हैं। तो नौ का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। प्रश्न संख्या दस है आपके सामने कि देश में नलकूपों से सिंचाई का प्रचलन का प्रारंभ हुआ। तो कब प्रारंभ हुआ था? तो देश में नलकूपों से सिंचाई का जो प्रचलन प्रारंभ हुआ था वो हुआ था 1930 में। कब? 1930। तो 10 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। प्रश्न संख्या ग्यारह है आपके सामने कि वाटर सेक्टर रिक्चरेटिंग प्रोजेक्ट कहाँ पर प्रारंभ किया गया? तो कहाँ पर प्रारंभ किया गया? तो ये प्रारंभ किया गया गोमती घाघरा दो आब में। तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। प्रश्न संख्या बारह है आपके सामने कि ऊपरी गंगा नहर का निर्माण कब हुआ? तो कब हुआ था? तो ऊपरी गंगा नहर इसका जो निर्माण हुआ था वो हुआ था अठारह सौ चालीस और चौवन में। तो सैंतीस का जो राइट सॉरी बारह का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। प्रश्न तेरह है आपके सामने कि मध्य गंगा नहर का निर्माण किस जनपद में हुआ? तो कौन से जनपद में हुआ है मध्य गंगा नहर का निर्माण? तो ये हुआ है बिजनौर जनपद में। किसमें? बिजनौर जनपद में हुआ है मध्य गंगा नहर का निर्माण। तो तेरह का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार।
प्रश्न संख्या चौदह है आपके सामने कि निचली गंगा नहर का निर्माण किस स्थान पर हुआ? तो कौन से स्थान पर हुआ है निचली गंगा नहर का निर्माण? तो ये हुआ है निचली गंगा नहर का निर्माण नरोरा में। तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। और नरोरा पड़ता है बुलंदशहर जनपद के अंतर्गत, ये आपको बताना है। तो प्रश्न संख्या पंद्रह है आपके सामने कि निम्न में से कौन सी नहर अंतर्राज्यीय नहर है? तो कौन सी नहर है अंतर्राज्यीय नहर बताइएगा। तो ये है आगरा नहर। तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। प्रश्न सोलह है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है? तो कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की जो सबसे पुरानी नहर है वो है यमुना नहर। कौन सी है? यमुना नहर। तो सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। प्रश्न संख्या सत्रह है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? तो कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की जो सबसे बड़ी नहर प्रणाली है वो है शारदा नहर। कौन सी है? शारदा नहर। तो सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। प्रश्न अठारह है आपके सामने कि कौन सी नहर प्रणाली उत्तर प्रदेश व बिहार की संयुक्त नहर प्रणाली है? तो कौन सी है? तो ये है गंडक है। गंडक नहर ये उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त नहर प्रणाली है। तो अठारह का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। प्रश्न उन्नीस है आपके सामने कि रिहंद घाटी परियोजना किस जिले में है? तो कौन से जिले में है रिहंद घाटी परियोजना? तो रिहंद घाटी परियोजना ये है सोनभद्र जिले में। किसमें? सोनभद्र जिले में। तो उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। प्रश्न बीस है आपके सामने कि सारण सिंचाई नहर निकलती है, तो कहाँ से निकलती है? तो सारण सिंचाई नहर ये निकलती है गंडक नदी से। तो बीस का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। प्रश्न इक्कीस है आपके सामने कि शारदा सहायक समादेश विकास परियोजना के मुख्य लक्ष्य निम्नलिखित में से क्या है? लक्ष्यों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिएगा। तो पहला लक्ष्य क्या है? कृषि उत्पादन बढ़ाना। दूसरा है बहुफसली खेती द्वारा भूमि उपयोग के प्रारूप को बदलना, भू प्रबंधन सुधार। तो ये शारदा सहायक समादेश विकास परियोजना की मुख्य लक्षण है, ये तीनों हैं। तो जिस विकल्प में सभी होगा या उपरोक्त सभी होगा वो राइट आंसर हो जाएगा। तो चारों कूट में सभी दिया गया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। प्रश्न संख्या बाईस है आपके सामने की निम्नलिखित में से कौन चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है? तो इनमें से कौन सा है जो चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है? तो बताइएगा।
तो कौन सा नहीं है? तो गोविंद सागर और गोविंद बल्लभ पंत सागर ये चंबल घाटी से संबंधित नहीं है, क्योंकि ये दोनों ये पड़ती हैं सोनभद्र जनपद में। तो 22 का जो राइट आंसर होगा, अब बी और सी, आप कौन से विकल्प में बी और सी इसके राइट आंसर हो जाएंगे। अब तो बी और सी दिए नहीं गए, या तीन और चार दिए दिए गए, तो तीन और चार हैं, ये हैं ऑप्शन नंबर तीसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेईस है आपके सामने कि टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स किस नदी पर अवस्थित है? तो कौन कहाँ पर अवस्थित है टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स? तो ये स्थित है भागीरथी नदी पर। कहाँ पर है? भागीरथी नदी पर। तो तेईस का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। प्रश्न संख्या चौबीस है आपके सामने कि हरियाली एक नई योजना है। तो क्या है हरियाली एक नई योजना? तो ये है बंजर भूमि के विकास के लिए। किसके लिए? बंजर भूमि के विकास के लिए। तो चौबीस का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। लास्ट प्रश्न है प्यारे साथियों पच्चीस में आज, तो मेजा जलाशय नहर का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो कौन से नदी पर किया गया है मेजा जलाशय नहर का निर्माण? तो ये किया गया है बेलन नदी पर। किस पर? बेलन नदी पर। तो पच्चीस का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। तो प्यारे साथियों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक कर देना। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।